अस्सलाम वालेकुम viewers, my name is Waqar Ahmed. Viewers, आज के लेक्चर में हम देखेंगे कि हम HTML में horizontal line को किस तरह ड्रा कर सकते हैं। तो फर्स्ट मैंने यहाँ पे नोटपैड++ खोला हुआ है, उसको एक फोल्डर में सेव कर लेते हैं, सेव एज। और यहाँ पे हमने वही फोल्डर जो हमने डेस्कटॉप पर क्रिएट किया था HTML का, इसको यहाँ पे नेम दे दे hr.html, मतलब horizontal line.html। यहाँ पे HTML का डॉक्यूमेंट एक बना ले, यहाँ पे हेड, यहाँ पे टाइटल, बॉडी, ठीक है, और टाइटल में दे दे यहाँ पे कि horizontal line. तो व्यूअर्स, let suppose मैं यहाँ पे एक पैराग्राफ लेता हूँ, ठीक है, और इस पैराग्राफ में हम कुछ टेक्स्ट लिख लेते हैं। मैं यहीं पे एक टेक्स्ट यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी यहाँ पे पेस्ट, इसको यहाँ से सेकंड लाइन में ले आए ताकि इसकी जो लुक है वो थोड़ी सी ऑकवर्ड ना लगे, ठीक है। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे एक पैराग्राफ लिया, इसको रन करते हैं ब्राउज़र में। तो यहाँ पे इस तरीके से जो है हमारे पास जो हमने पैराग्राफ वहाँ पे लिया था वो यहाँ पे इस तरीके से परफॉर्म करेगा। तो अब यहाँ पे मैं सपोज़ इसको कॉपी करता हूँ, कॉपी, और इसी को मैं यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। तो अब हमारे पास यहाँ पे दो पैराग्राफ्स जो है वो यहाँ पे क्रिएट हो चुके हैं, मतलब कि हमने दो पैराग्राफ्स यहाँ पे बना लिए हैं। अब इसमें horizontal line जो है वो किस तरह से ड्रा करेंगे हम, तो उसके लिए हम एक टैग यूज़ करते हैं जिसको हम HR tag बोलते हैं, HR, ठीक है। HR tag क्या करेगा, इनके दरमियान जो है मैंने यहाँ पे क्या किया, मैंने यहाँ पे एक पैराग्राफ लिया, फिर दूसरा पैराग्राफ लिया, और फिर मैंने यहाँ पे इनके दरमियान जो है HR का टैग यूज़ किया। सेव कर ले।
यहाँ पे आके रिफ्रेश कर ले तो यहाँ पे इस तरह से एक horizontal line जो है वो यहाँ पे ड्रा हो चुका है। मतलब फर्स्ट पैराग्राफ और सेकंड पैराग्राफ के दरमियान हमने यहाँ पे एक लाइन को ड्रा कर लिया है। अब यहाँ पे इस लाइन पर, इस horizontal line पर हम और भी फंक्शनलिटी जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। सपोज मैं इसका कलर जो है वो चेंज करना चाहता हूँ तो मैं फर्स्ट यहाँ पे लिखूँगा कलर, और यहाँ पे हम इक्वल का साइन यूज़ करेंगे और उसके बाद डबल कोट्स में हम इसकी जो वैल्यूज़ है वो यहाँ पे लिखेंगे। सपोज मैं यहाँ पे लिखता हूँ रेड। अब ये कलर जो है यहाँ पे इसको हम बोलते हैं एट्रीब्यूट, ठीक है। ये हमारे पास यहाँ पे एट्रीब्यूट हुआ। यहाँ पे ये इक्वल का जो साइन है हमने वो यूज़ किया और यहाँ पे डबल कोट्स में हम इसको वैल्यू दी कि इस लाइन का जो कलर है वो रेड हो जाए। एट्रीब्यूट हम इसलिए यूज़ करते हैं ताकि हम अपने टैग पर या अपने कोई भी जो हमने वहाँ पे टेक्स्ट हो या कोई भी इमेज हो, जो चीज़ भी हमने वहाँ पे कोई भी टैग हमने वहाँ पे ली हो, उस पर हम जो है मज़ीद और भी फंक्शनलिटी अप्लाई कर सकें। तो देखते हैं कि इसका कलर चेंज हो चुका है या नहीं। इसको सेव कर ले, Ctrl+S, यहाँ पे आके इसको रिफ्रेश कर ले तो यहाँ पे जो है इसका कलर जो है वो इस तरीके से यहाँ पे रेड हो जाएगा। यहाँ पे हमने कलर यूज़ करके उस पर जो फंक्शनलिटी अप्लाई की है, उस पर जो रेड का कलर अप्लाई किया है वो यहाँ पे ब्राउज़र में इस तरीके से यहाँ पे परफॉर्मेंस शो करेगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम इसको और भी सपोज मैं यहाँ पे देता हूँ विड्थ, इसकी विड्थ जो हो, विड्थ भी मैंने यहाँ पे एक एट्रीब्यूट यूज़ किया, इसको विड्थ में सपोज देता हूँ यहाँ पे दे देते हैं 50%, सॉरी ये 50%, रिफ्रेश कर ले तो यहाँ पे इसकी विड्थ जो है वो 50% तक आ जाएगी। यहाँ पे हम कुछ भी मतलब कोई भी यहाँ पे हम वैल्यू यूज़ कर सकते हैं। सपोज मैं यहाँ पे लिखता हूँ 10%, तो यहाँ पे इसकी जो वैल्यू है वो 10% हो जाएगी। अगर मैं यहाँ पे देता हूँ 100% तो ये हमारे पास यहाँ पे इस तरह से यहाँ पे 100% मतलब पूरे पेज पर जो है एम्बेड हो जाएगी। इसको हम 50 ही कर लेते हैं। और यहाँ पे हम सपोज इसको अलाइन का एक हम एट्रीब्यूट यूज़ करते हैं और वही सेम यहाँ पे हम लिखते हैं कि हमारा लाइन जो है वो या तो लेफ़्ट साइड पर आ जाए या सेंटर पे आ जाए या राइट पे आ जाए। तो बाय डिफ़ॉल्ट वो तो लेफ़्ट साइड पर ही होता है, तो हम इसको सपोज राइट साइड पर कर लेते हैं, राइट, और यहाँ पे इसको रिफ्रेश कर ले तो ये राइट साइड पर यहाँ पे जो है लाइन चली जाएगी। मतलब सेंटर से 50% हमने वहाँ पे इसको विड्थ दिया था और अलाइन कर दिया तो राइट साइड पर वो यहाँ पे मूव कर जाएगी। अगर हमने इसको लेफ्ट करना हो तो हम यहाँ पे एक और वैल्यू यूज़ करते हैं, लेफ्ट। अब क्या करेगा ये, अब ये यहाँ पे लेफ्ट साइड पर मूव कर जाएगा इस तरह। अगर हम सेंटर लिखें तो यहाँ पे ये सेंटर और ये यहाँ पे आ जाएगा दरमियान में, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं horizontal line. तो व्यूअर्स, अब भी अगर आपके माइंड में कोई भी क्वेश्चन अराइज हो रहा हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।